Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Vakrangee limited की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स है। इनकम में 54.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 52 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 51.7 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 52 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 51 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 51 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंसेस भी इनकम के अकॉर्डिंग ही इंक्रीज किया है quarter on quarter year on year में। एक्सेप्शनल आइटम से 32 लैक्स का डाउन है, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 2.1 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 67 लैक्स का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 2.1 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1.2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 68 लैक्स का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 0.02 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। अगर हम इसके फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें तो इनकम है 214.9 करोड़ का और पिछले साल 23 में 198.7 करोड़ का इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 209.6 करोड़ का और 23 में 196 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 5.8 करोड़ का, 23 में 2.6 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट 4.3 करोड़ का और 23 में 1 करोड़ का, जो कि इंक्रीज किया है, 4 टाइम्स का इंक्रीज होती हुई नजर आ रही है। ईपीएस 0.04 रुपीज़ का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइज क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज कर रही है। अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम में 46.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 45.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 43.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 45 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 44 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 43 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 82.4 लैक्स का, पिछले क्वार्टर में 2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 58 लैक्स का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन क्योंकि एक्सपेंसेस ज़्यादा हुआ और एक्सेप्शनल आइटम्स में खर्च हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 1 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 42 लैक्स का। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए तो यहाँ पे रिजल्ट कंपनी का अच्छी पेश किया है, जो कि अगर देखा जाए तो बहुत स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। ईपीएस 0.01 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में एज it is same है। तो ओवरऑल कंपनी का रिजल्ट बहुत स्ट्रॉन्ग पेश किया क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज करता हुआ नजर आ रहा है, चाहे वो क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। वहीं अगर हम इसके शेयर की बात करें तो कंपनी का जो शेयर इस बार अभी देखने को मिला है 25.25 रुपीज़ पे क्लोज किया और 0.8% का माइनर सा ग्रोथ हुआ है। लेकिन कंपनी का शेयर एक लंबा सपोर्ट लिया था गाइस और 1 मंथ में 4% का प्रॉफिट दिया, 6 मंथ 32% का प्रॉफिट दिया। लेकिन कुछ टाइम पहले एक लंबा सपोर्ट लिया था, लेकिन अब कंपनी जैसे यहाँ से बाउंस बैक करने की उम्मीद है क्योंकि रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया है। तो अब हम लोग और इसलिए अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं आप इसमें एंट्री कर सकते हैं, अगर आप इसमें एवरेज करना चाहते हैं तो आप इसको एवरेज भी कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.